खांगरेश पाटी के धक्ष्टी सरत पवार जी मंज पर बैठे हुए हमारे देश के सभी पाटी के नेतागन मोदी के पाटी को छोड़के मुझे काफी प्रसंता हुई कि हम इस देश के विभीन पाटी के नेताग अलग बिठे थे और नरंदर मोदी ससर रहे थे आगे हम एक नहीं थे एक मंज पर एक एक ओमिद्वार खड़ा नहीं होते थे उसका खम्याजा देश को भगतना पड़ा और मोदी काफी इसमें इसका लाव उन्होंने उठाया हम सुरू से हे यह गलाई लरते रहे हैं कि भाजपा हटाओ देश बचाओ भा मने भाजपा जामने जलाओ और पा मने पाटी बोलते रहते थे यह बात सही हो रहा है सही निकल रहा है इस देश में माइनर्टी सुरक्षित नहीं है क्या क्या हुआ आपको मालूम होगा इस देश मेर क्या हो रहा है कि आज हमारे अल्वसंखक भाई सुरक्षित नहीं है महसूस नहीं कर रहा है अच्छा देश में गरीबी बढ़ रही है महंगाई बढ़ रही है साथ रुप्या किलो भिंडी हो गया भिंडी तमातर का युहाल है सो जानते ही है जब कि तमातर में कोई स्वाद ही नहीं है इनके राज है लगातार लड़ाई लड़ते लड़ते हम लोग आज इस भुकाम पर आए हैं कि अब हम सब पत्ना बंगलोर और महारास्टा यहां मुमई में यह मीटिंग के बाद अब एक निशकर्ष पर हम लोग पहुंचे हैं और एक स्वारूप बना है संगठन बना है जो पढ़के कि आपको लोग को सुनाया गया आप सब को याद होगा कि कितना जूट बोल करके कितना अफवाः फ़िला करके इस सत्ता में लोग आए थे मेरा भी नाम उस समय और देश के निताओं का नाम इन लोगों ने यह परचारित किया था कि इन लोगों का पैसा स्वीश बैंक में जमाएं स्वीश बैंक में और मोदी जी बोले कि हम आएंगे और स्वीश बैंक का पैसा ला करके हम देश के तमाम लोगों को हर के को खाता खुलवाया कि पांच पांच लाख रूपिया जमा करें पंड़े पंड़े लाख रूपिया हम भी जासा में आ गए और हमने भी अपना खाता खुलवाया मेरे साथ बेटिया दो बेटा और पती पतने दोनों मिला के एलेवन हो जाते हैं देखा कि भाई पंड़े स्वकूना कर दीजिए पैसा काफे मिज रहेगा हमने तो पसपालन में कोई पहमानी सर्थानी भर्सचार नहीं किया जो भर्सचार नरिंदर मोदी कर रहे हैं करा रहे हैं सारे देश भर के लोग खाता खुलवा दिया सब गरेव गुरुबाया आदमी परचारित करवाया है लोगों अन मिला क्या सो देश के लोगों को मालूम होगा आप लोगों को भी मालूम होगा आप लोग में भी खुलवाया होंगा आप पर इसके दोग भी कि हो सकता है भाई मिल जाए पैसा है देश का तो मिल जाए वापस आजाए एक पैसा नहीं सब नहीं लोग का पैसा था अभी काफी जैजेकार हो रहा होना चाहिए बेज्ञानिकों का होना चाहिए चंद्रियान पर लोग गए सब घुमें फिरे लोग हमारे बेज्ञानिक देश का नाम उचा हुआ अब हमने सुना है कि मोदी जी अभी ये सोच रहे हैं और इसलिए पहले ही लोग सबा का म्यूटिंग में सुना है बोला दिया है हमने ये सुना किसी जी महाराजमी ने कहा है कि भाई हम लोग तो अब इतना देश के बेज्ञानिक आगे देश को उंचा कर दिये दुनिया में नाम हो गया हम अपील कर रहे हैं ये इस रोग के बेज्ञानकों से अपने देश के बेज्ञानकों से मोदी जी को पीछे नहीं रहना चाहिए इनको चिन लोग से कि बात छोड़ो अब सुज लोग पर इनको पहुँचा पहुच तो जाओ हाँ धुनिया भर में नाम हो जागा मोदी जी का अमेरिका मेरिका सब देश कहाँ पीछे चिता जाएगा प्राहुल गान्धी जी घुमते रहते हैं अमेरिका में कई एक देश में इनको अशर मिला है तो ये भी देख लेगा हैं कि भाई मोदी जी सच्मुच में देश का नाम करने के लिए अब ये चल पड़े हैं दसाहरा के बाद इसकी त्यारी कर लें हमारी सुबकमना है के चले जाएं इतनी गरीबी है गुरुबा लोग हैं विकारी है चारों तरफ फैला हुआ है और बोलते हैं कि देश आगे बढ़ गया कि देश आगे बढ़ गया देश के नेताओं को कोई भी ऐसा नेता नहीं छूटा आज इसको एडी में सीवी आई में यह ना फसा हों सब को फसा के यह हम देखते थे पहले के जबाना में सुनते थे कि जो बड़े लोग होते थे सामंती लोग होते थे वो गरिब गरिबों को और मिडिल क्लास के लोगों को मुकदमा में फसा के और सासन करते थे वो ही इनकी यादत हो गई है और हम लोग ड़ने वाले नहीं है हमने अपना किड्नी ट्रांस्पलांट कराया है कोई शौक से नहीं कराया है डाक्टरों नहीं कहा कि करा लो भाई हमारी बेटी सिंगापूर में रती है उसने अपने किड्नी दान दे दिया जीवन दान दिया हमारी बेटी और वाँ इतना हम अपना शदीर का अपरेशन कराये हुए हैं कोई ठेकना नहीं और पहले इस रोग क्या लाव है एसियन हार्ट इंशूट डाक्टर पढ़ना है यहां नामी ग्रामी सर्जन है पांच्छे हमारा अपरेशन हो चुका है लेकिन आप सब का अशिरवाद और किरपा है कि हम जीवीत हैं और हम आगे भी हम काफी मेरा होस्रा मजबूत है कि हम सहेंगे और मोदी जी को हटा के ही हम दम लेंगे हम लोग इसलिए हम लोगों ने संकल्प लिया है बिल्कुल और सुन ले मोदी जी अब आप समझ लेना कि पहले से मैं आप से लगते हा रहा हूँ गुजराद के जुद के लड़ाई राइट के समय से आपके और आपके गुरु कौन अधक्षय हो? नहीं नहीं उनके पाटी क्या धक्षी हो? अधवानी जी को तो गिरिफ्तारे किया था वो नहीं भाईगी अरे अभी जो है मज़े अमीत साह बताओ ही कहां के साह नेता हो गए कव का संगर्श क्या हो भाई? हम थेल राजसभा में थे उन दिनों में भाईरु सिंग से खाव साब जी उपरास्पती थे और दंगा जब हुआ तो चारु तरफ देश और दुनिया भर में एरोपियन कंट्री ने अपने नागरिकों को मना कर दिया कि मत जाना उदर भारत में मत जाना और इनको इनका प्रवेश भी निसेध हो गया था भी देशों में आप सब लोग को मालूम है कि इस तरका इनका इतिहास रहा है हम गमशी विछा के फ्लोर अवदी हाउस बहुत बैठ गया आगे चेर्मन के शेर के नीचे हम गा कि मोधी को गिरभतार करो गिरभतार करो मोधी को नहीं उठेंगे शादू तरफ से हाउस गरम हो गया हाउस और गरम होने के बाद काफी उनको परसानी हुई और स्वर्गे अटल विहारी बाज पेजी वो नेता थे वैसा नेता हमने नहीं देखा उन्होंने कहा नरेंगर मोदे को कि राज धरम एक कोई चीज होता है राज धरम लेकिन जो आदमे गिरफ्तारी के बात इतना सारा पिपक सब लोग हम लोग जूट गए थे कि भाई कम से कम कंडेंब ही कर उनके एक्षन को नहीं किया है लोग डिपलोर डिपलोर मतलब किया कि हो भी नहीं अंदर से नहीं निकला है लोग कि हम निंदा करें इतने बड़े दर संहार होगा था क्या क्या हुआ उसको दोराने की जुरूरत नहीं है हम सब लोग ज्यादा भाषन नहीं भाषन का तो मेरा हमारे दिदी भी यहां बैठी हुई है ममता दिदी निकल गई आशेट चले शारे जो उसमें लोग थे हमारे साथी बालू जी भी निकल गई अगर प्लेन है तो हम भी मेरा भी प्लेन भी निकल गई हम क्यों पीछर हैं हम भी निकल दाते हैं फ्लाइट के टाइम आप यह तो आप सभी पत्रकार भाईयों को मैं प्रणाम करता हूं सलाम करता हूँ, अदाब करता हूँ हम सब एक हैं और एक हो करके हम लोग इस लड़ाई को लड़ रहे हैं और राहुल गांदी जी को भी हम काफी मजबुती के साथ पिस्वास हम लोग दिलाते हैं कि हम सब एक जोट हो करके सभी लोगों को को एकोमोडेट करके आगे सीट सेरिंग अब सुरू होगा, सीट सेरिंग, और सीट सेरिंग में हम लोग सब लोग सफल होगा, कोई दिकत कठनाई नहीं होगी, कहीं कोई वाडल नहीं होगा, अपना कुछ नुक्सान करके भी हम लोग इंडिया को ये संग है, हम लोग जिताएंगे और मोदी को हटाएंगे और देश को बचाएंगे, सभी लोगों को नमस्कार जिन्दाबाद, सब पनामा, क्या सलो? टाइम भी हो गया, तर नमस्के सब लोगों, पनामा. पावर साहब के लिए भी हम लोग की सुपकावना है, आप पुराने नेता हैं, डटे रहिएगा, अपना पार्टी को मजबूत रखिये, हम लोग आपके साथ हैं. गजब के लिए कमेड़े को हैं, चाहिए भी हम बदेते हैं, तर रही हम लोगों, आपार भार्टी को में हैं, आपके सुपकावना प्लाटी कूए बदेकी 9 रही हैं, पुरादी को में हम लोगों, टुपकावना है जजए लोगगों तर प्टेकित अजए. झाल झाल